नमस्कार दोस्तों, gkmastersunny चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं HBSE चौदह जून रिजल्ट की न्यूज़ लेकर आए हैं। बड़ी खबर आपके सामने, प्राइवेट स्कूलों ने उठाई आवाज़, दसवीं परिणाम जारी करो, बोर्ड बिना परीक्षा पास करे, दस दिनों में जारी करे बोर्ड रिजल्ट। वीडियो में हम, हम आपको दिखाने वाले हैं दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन एकजुट, दसवीं विज्ञान की परीक्षा जुर्माना लगाने का विरोध, आंदोलन करेंगे। भिवानी शनिवार को प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के पदाधिकारी शिक्षा बोर्ड से जुड़े मसलों को लेकर बैठक करते हुए हरियाणा सरकार और विद्यालय शिक्षा बोर्ड के खिलाफ प्राइवेट स्कूलों की विभिन्न यूनियनों संघों ने एकजुटता कायम करते हुए आर पार की लड़ाई का ऐलान किया है। Federation of private school Haryana, private association संघ हरियाणा, सर्व हरियाणा प्राइवेट स्कूल संघ आदि के प्रतिनिधियों ने शनिवार को यहां बैठक की। प्रतिनिधियों ने कहा कि विद्यालय शिक्षा बोर्ड जुर्माने व परीक्षा को लेकर हठधर्मिता को छोड़े व परीक्षा लेने की बजाय सीसीई के अंकों के आधार पर बच्चों के अंतिम अंक जोड़कर परीक्षा परिणाम जारी करे। प्रतिनिधि ने चेताया कि अगर 10 दिन के अंदर सरकार कोई निर्णय नहीं लेती है तो प्रदेश भर के निजी स्कूलों की एसोसिएशन लामबंद होकर आंदोलन करेगी। Federation of private school association के प्रांतीय इकाई के महासचिव रामअवतार शर्मा व प्राइवेट स्कूल संघ के अध्यक्ष सत्यवान कुंडू व सर्व हरियाणा स्कूल संघ के अध्यक्ष नरेंद्र सेठी ने कहा कि स्कूलों पर जुर्माना लगाए जाने का कोई औचित्य नहीं है, वह जुर्माना किसी भी सूरत में नहीं भरा जाएगा। यूनियन पदाधिकारी ने कहा कि प्रदेश सरकार बोर्ड द्वारा विज्ञान की परीक्षा को लेकर पैदा किए जा रहे भ्रम से विद्यार्थियों, अध्यापकों व अभिभावकों को बाहर निकाले तथा परीक्षा लेने की बजाय अंकों के आधार पर आवेदन देकर दसवीं का परिणाम घोषित करे। उन्होंने कहा कि परीक्षा के लिए जाने वाले कोई औचित्य नजर नहीं आता, क्योंकि कोरोना संक्रमण के आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं। दोस्तों देख, देख लिया आपने, प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने कहा क्या कहा है कि 10 दिन के अंदर परिणाम अगर जारी नहीं करते हैं तो वे आंदोलन करेंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।